अस्सलाम वालेकुम। आज का लेक्चर उन तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो Subject Specialist English Lectureship की तैयारी करना चाहते हैं और एग्ज़ाम में कैसे आपने सवाल को अटेम्प्ट करना है और अब आपने एमसीक्यू में से क्या चीज़ तैयार करनी है। देखें, एमसीक्यू वो बच्चे कर सकते हैं जिनका थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव क्रोनोलॉजिकल आर्डर में पड़ा हुआ है। जैसे एंग्लो सैक्सन एज से लेके पोस्ट मॉडर्निज्म तक जितनी भी लिटरेचर के अंदर डेवलपमेंट्स हुई हैं लिटरेचर के हवाले से, आप अगर इस चीज़ पर कमांड रखते हैं तो मैं समझता हूँ एमसीक्यू आपको मुश्किल नहीं लगना चाहिए। अब बात आती है कि आप अब क्या करें, जो टाइम बहुत कम है, तो जब टाइम कम है तो इसके अंदर चार पांच चीज़ें बताने जा रहा हूँ, इनके ऊपर ज़्यादा फोकस करें। नंबर वन, आप कोशिश करें कि जो मेन जॉनरा के ऑथर्स हैं आप उनके नाम याद रखें। फिर आपने उन तमाम मेन जॉनरा के ऑथर्स के दो दो फेमस जो किताबें हैं उनके नाम याद रखें। दूसरी बात, आप जितनी भी लिटरेचर के अंदर मूवमेंट्स हुई हैं, जैसे एग्जिस्टेंशियलिज्म है और रोमांटिसिज्म है और उसके बाद विक्टोरियन एज है, उसके अंदर जो जितनी मूवमेंट्स हुई है उनके जो इमिनेंट ऑथर्स हैं, जो उनके लीडिंग फ्रंट पे जिस राइटर ने काम किया है, आप उनके ऊपर जो है ना अब एमसीक्यू याद करें। जैसे इमेजिज्म है, वो मॉडर्निज्म के अंदर इज़रा पाउंड का एक बहुत ही बड़ा नाम है, तो आप उसका नाम याद रखें और इमेजिज्म याद रखें कि ये किसकी डेवलपमेंट थी। इसी तरह जैसे रोमांटिसिज्म है तो विलियम वर्ड्सवर्थ और एस टी कॉलरिज का बड़ा नाम है, तो आप इसको भी याद रखें। फिर आप देखिए एग्जिस्टेंशियलिज्म है, आप इसने आप इसके बारे में भी आपको जानना चाहिए कि ये किसने दिया, कहाँ से जो है स्टार्ट हुआ। फिर आप क्या करें, जो फेमस बुक्स हैं जैसे जेन ऑस्टिन का प्राइड एंड प्रेजुडाइस बुक है, इसका थीम क्या है, आप सिर्फ बुक्स के थीम को याद रखें। आप पूरे करेक्टर्स के ऊपर नज़र डाल रहे हैं, अब थोड़ा वक्त है, आपने सिर्फ ये चीज़ें करनी है। तो मैं समझता हूं कि आपको इतना मुश्किल ये पेपर नहीं लगेगा। और उसके बाद आपने ये चीज़ भी ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करनी है कि जब आप समझते हैं कि ये सवाल इस यानरा से है तो इस आथर का नाम याद रखें, आथर के हवाले से वो आपका एमसीक्यू भी ना फिट साबित हो सकता है। तो इस तरह जो बच्चे अब एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो दो तीन सोर्सेज बताने जा रहा हूँ। पाक एमसीक्यू वेबसाइट पर लिटरेचर के अच्छे खासे एमसीक्यूज पड़े हुए हैं। और उसके बाद इंग्लिश लिंग्विस्टिक्स का जो पोर्शन है, आपने the study of language by George Yule का किताब है, इसमें से मैंने चैप्टर्स भी मेंशन किए हुए हैं। द अगला वीडियो आप देखेंगे तो उसमें पाँच छः चैप्टर्स हैं जिसको आपने एक दिन के अंदर ये कवर कर सकते हैं और बहुत ही आसान सा तरीका होगा उसमें से। तो जो बच्चे अब एग्ज़ाम देने जा रहे हैं उनके लिए बेस्ट वीडियो है। अब एमसीक्यू का टाइम है, अब थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव नहीं रहा, जितना थियरी जाएंगे एमसीक्यू पीछे रह जाएंगे। अब आपको ये भी रखना है कि प्रोटेस्टेंटिज्म और कैथोलिक्स के बीच में जो सिविल वार हुई थी ये किसके पीरियड में हुई थी, ये भी चीज़ रखनी है। और जो लिटरेचर के अंदर डेवलपमेंट्स हुई हैं जिस यानरा के अंदर, उनका भी नाम याद रखना है। तो आप ऐसा करें, छः सात दोस्तों का ग्रुप बनाएं और उन तमाम फ्रेंड में से एक एक टॉपिक जो है एक एक फ्रेंड को दें, फिर वो लेक्चर बनाए, शॉर्ट नोट्स बना लें। मैं समझता हूँ एक घंटे के अंदर अगर आपको वो टॉपिक नहीं पढ़ी हुई तो आपका वो दोस्त आपको समझा सकता है, जिसने वो टॉपिक नहीं पढ़ी आप उनको समझा सकते हैं। अब टाइम शॉर्ट है, स्ट्रेटजी बनाएं और एग्ज़ाम क्लियर करें। बहुत बहुत शुक्रिया।